नमस्कार, shreshth bharat में आपका स्वागत है। मैं हूं मुक्ता सिंह। उत्तर भारत में हुई मूसलाधार बारिश से सबसे ज्यादा तबाही हिमाचल में हुई है। हिमाचल, मनाली, मंडी, सुंदरनगर, कसोल, चंबा, कुल्लू में बारिश से भारी तबाही हुई है। सैकड़ों किलोमीटर की सड़कें पानी में बह गईं। हजारों जगह लैंडस्लाइड्स होने की वजह से रास्ते कट गए और एक जगह से दूसरी जगह जाने के रास्ते बंद हो गए। ऐसे में हजारों की संख्या में पर्यटक हिमाचल में फंस गए और कई पर्यटकों को तो वहां से निकलने के लिए 50 से 60 किलोमीटर पैदल चलकर आना पड़ा। हजारों की संख्या में पर्यटक अभी भी हिमाचल में फंसे हुए हैं, जिन्हें निकालने का इंतजाम सरकार की ओर से किया जा रहा है। ऐसे ही हालातों से निकली हुई एक पर्यटक हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं, जो हिमाचल में फंस गई थी। उनसे जानेंगे कैसा उनका एक्सपीरियंस था, कैसे इतना लंबा सफ़र वो पैदल तय करके यहाँ तक पहुँची हैं और हिमाचल की तस्वीर उनसे जानेंगे कि क्या कुछ देखा उन्होंने वहाँ पर, क्योंकि सोशल मीडिया पर वायरल हुई तस्वीरें बेहद डरावनी थीं। तो इन्होंने तो वो पूरा नज़ारा अपनी आंखों से देखा है, तो उन्हीं से जानेंगे क्या कुछ हालात वहाँ पर थे। Vrinda, welcome to the show. बहुत बहुत बधाई हो कि आप सेफली दिल्ली तक पहुंच पाई। सबसे पहले तो ये जो विजुअल्स हम देख रहे हैं, जो हमारे पीछे भी स्क्रीन पर चल रहे हैं, इतने डरावने हैं कि एक बार देखकर आपका दिल दहल जाता है। आप तो वो अपनी आंखों से देख कर आई हैं सामने, किस तरह का एक्सपीरियंस रहा आपका?
बहुत ज़्यादा स्केरी एक्सपीरियंस था एंड जैसा केदारनाथ का ट्रेजेडी हुई थी तो ये ट्रेजेडी ऑलमोस्ट वैसी ही थी एंड हम लोगों को नहीं पता था कि हम लोग वापस भी आ पाएंगे या नहीं। तो हम लोगों को तो ये लगा था हम लोग फंस गए हैं दो तीन महीनों के लिए, क्योंकि रोड्स बिल्कुल ही ख़त्म हो चुकी है एंड सैंचुअली बचा ही नहीं है, ऑलमोस्ट सैंचुअली ख़त्म है। तो हमें नहीं मालूम था कि हम वापस भी आ पाएंगे। और लैंडस्लाइड्स की वजह से घर भी बहुत सारे वहाँ पर बह गए एंड घर हमारे सामने भी गिरे हैं पहाड़ों पे से, जो हम खुद देख पा रहे थे कि गिर रहे हैं, दो तीन तो हमारे सामने ही गिरे। तो नहीं लग पा रहा था कि हम लोग वापस भी आ पाएंगे या कैसे हम लोग सरवाइव भी कर पाएंगे, क्योंकि राशन भी ख़त्म हो चुका था।
तो आप ये बार बार हम लोग कह रही हैं, हम लोग मतलब कौन कौन गए थे आप लोग?
मैं अपने योगा स्टूडेंट्स के साथ गई थी। तो हम बेसिकली रिट्रीट के लिए गए थे, एक योगा रिट्रीट के लिए। तो मेरे साथ मेरे कुछ स्टूडेंट्स भी थे, तो सात आठ स्टूडेंट्स थे एंड प्रॉपर्टी के दो ओनर्स थे जो वहाँ पर थे। बट अभी प्रॉपर्टी के ओनर्स वहीं पर हैं, वो लोग नहीं निकल पाए क्योंकि उनको सब वाइंड अप करना था। तो मैं अपने कुछ स्टूडेंट्स के साथ निकली एंड फिर हम लोग कैसे जैसे गांव वालों की मदद लेकर हम लोग किसी तरीके से नीचे आ गए। पच्चीस तीस किलोमीटर चलने के बाद जाकर हमको गाड़ी मिल पाई थी आगे आने के लिए, बट नेटवर्क नहीं था।
तो यानी कि आप 25-30 किलोमीटर पैदल चलकर पहुंची।
जी जी।
तो आ, क्या आपके साथ और भी बहुत सारे लोग थे जो वहाँ पर फंसे हुए थे, या आप ही एक ग्रुप में थे जो आ, वहाँ तक आप लोग साथ में पैदल चलकर आए?
नहीं नहीं, और भी बहुत सारे लोग थे जो दिल्ली या मोस्टली हरियाणा से भी गए हुए थे एंड वहाँ के गांव वाले भी थे जो गांव छोड़ रहे थे उस टाइम पे, क्योंकि वहाँ पे सर्वाइवल का भी बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टीज़ हैं, राशन नहीं है तो कैसे ही सर्वाइव कर पाएंगे। सो, इसीलिए बहुत सारे गांव वाले भी वहाँ से निकल रहे थे, तो उन गांव वालों के साथ ही हम लोग ग्रुप में थे, तो तभी हम वहाँ से निकल पाए, अदरवाइज़ वो गांव वाले नहीं होते तो हम नहीं निकल पाते शायद।
तो ये कितने दिन का टाइम लगा आपको वहाँ से लेकर यहाँ तक पहुँचने में?
हमें लगा तो सिर्फ एक ही दिन का टाइम, बट हम लोग वहाँ पे रुके हुए थे क्योंकि हर दिन हमारे पास ऊपर बहुत ज़्यादा ऐसी न्यूज़ आ रही थी कि नीचे सब ख़त्म हो गया है, कोई वे नहीं है बाहर निकलने का एंड नेटवर्क तो है ही नहीं, आगे 40 किलोमीटर तक नेटवर्क नहीं है। तो हम लोगों को लगा कि हम इतनी बारिश में कैसे ही निकलेंगे और लगातार लैंडस्लाइड्स हो ही रहे थे, तो इसलिए हम लोग जहाँ पर रुके हुए थे हम वहीं रुके रहे और हम लोग वेट कर रहे थे कि हम लोग कब निकल पाएंगे। जिस जिस दिन थोड़ी धूप थी तो ही हम लोग निकल सके, अदरवाइज़ हम नहीं निकल सकते थे वहाँ से।
तो ये जो लैंडस्लाइड्स के विजुअल्स आप देख रही हैं स्क्रीन पे चल रहे हैं, क्या यही चीज़ आप सामने से देख कर आई हैं?
एग्जैक्टली, यही लैंडस्लाइड्स थे।
तो एक तरफ लैंडस्लाइड्स हो रहे हैं, पहाड़ खिसक रहे हैं, नदियों की हालत आप देख रही हैं उफान पर हैं, तो ऐसे में हिम्मत कर पाना कि चलो अब हम यहाँ से निकलते हैं, तो क्या कैसे इतनी हिम्मत आ पाई? या ये लग रहा था कि अब या तो जो भी होगा वो तो होना ही है, तो ये रिस्क ले ही लेते हैं?
थॉट एक्चुअली यही था क्योंकि हम लोगों को हम लोगों ने सोच लिया था कि शायद हम लोग फंस चुके हैं, एटलीस्ट हम लोग हफ्ता दस दिन या महीना भर तो हम नहीं निकल पाएंगे। बट समहाउ क्योंकि हमारे घर वाले बहुत ज़्यादा, हमें पता था कि पैनिक होंगे, बात नहीं हुई है, पाँच छः दिन हो गए थे बात किए बगैर एंड फ़ोन स्विच्ड ऑफ थे पाँच छः दिन से, कोई नेटवर्क नहीं था, सैटेलाइट फ़ोन भी नहीं थे, किसी के घर में लैंडलाइन भी नहीं था कि हम लोग कुछ किसी तरीके से कांटेक्ट कर लें या हम हेल्प के लिए रीच आउट करें। बट कोई भी हमें सहारा जब नहीं दिखा तब हम लोगों ने सोचा कि हमें पैदल ही निकलना पड़ेगा, एटलीस्ट जहाँ तक बाकी लोग भी और फंसे हों तो उनके साथ थोड़ा सा हम निकल पाएंगे। तो वो हिम्मत दिखानी ही पड़ी।
तो यानी इतने दिनों तक आपका अपने घर वालों से कोई कनेक्शन नहीं हो पाया, उनसे कोई बातचीत नहीं हो पाई, कहीं लोकल भी आपने किसी से फ़ोन लेकर उनसे बातचीत करने की कोशिश नहीं की, या पूरा नेटवर्क ही डाउन था?
एक्चुअली था ही नहीं, पूरा नेटवर्क डाउन था। हम लोग जब वापस आए हैं सैन से औट तक पूरे के पूरे जो भी पोल्स थे, नेटवर्क के जितने भी खंभे थे, वो सब कुछ नीचे जा चुके थे पानी में और आधे तो रोड पे ही गिरे हुए थे। तो कोई भी चांस नहीं था कि हम कोई भी कनेक्टिविटी कर पाए। और ऊपर गांव में लैंडलाइन नहीं होते हैं जिस जगह थे हम लोग सुचैन में थे, सुचैन और शानगढ़ में मोस्टली लोगों के घर में लैंडलाइन नहीं है, किसी के भी घर में नहीं था, तो कोई कांटेक्ट नहीं हो सकता था। लैंडलाइन भी होता तो कैसे ही कांटेक्ट करते हम लोग, और सैटेलाइट फ़ोन्स भी नहीं थे।
तो जैसे आपने कहा कि आप लोग पैदल चल के आए, हम लोग जो विजुअल्स यहाँ पे देख रहे हैं, सड़कें बह गई हैं नदियों में, पहाड़ खिसक ही रहे हैं जैसा आपने बताया, तो कैसे रास्ता कहाँ से मिला आपको?
हम लोग एक्चुअली सुचैन से रोपा तक तो कच्चे रास्ते से ही आए थे, जंगल जंगल में से ही।
जो बहुत ज़्यादा स्लिपरी था, तो कुछ तो हम लोगों में से फिसलते फिसलते भी आए हैं। बट रोपा जब हम पहुंच गए थे तो वहाँ और लोग थे, तो आगे जब हम बढ़े रोपा से सैंज की तरफ तो वहाँ थे मेजर लैंडस्लाइड्स। तो अगर मान लो ऊपर से पत्थर गिर भी रहा है तो हम उसमें कुछ कर नहीं सकते हैं, हम अपने अपने रिस्क पे ही थे। अगर कुछ होगा तो कोई और जिम्मेवारी भी नहीं लेगा उस चीज़ की। बट समहाउ उसके ऊपर से ही, लैंडस्लाइड के पत्थरों के ऊपर से ही, कीचड़ में से कैसे तैसे भी पेड़ के ऊपर लटक कर ऐसे वैसे, बट हम लोग वहाँ से निकल गए।
तो वृंदा, काफ़ी एडवेंचरस ट्रिप रही आपकी। आपने पहले भी टीवी पे देखा होगा और ये शब्द आप सुनती रहती हैं, प्रलयकारी माहौल है, प्रलयकारी हालात बन गए हैं। केदारनाथ की भी तस्वीरें देखी होंगी। कभी खुद मैं सोचा था कि इस तरह की नेचुरल कैलामिटीज़ में कभी आप भी इस तरह से फंस जाएंगे और इन चीज़ों का आपको सामना करना पड़ेगा?
हम जिस माइंडसेट से गए थे, तो हम लोग योगा रिट्रीट के लिए गए थे, तो ये तो हमने सोचा ही नहीं था, क्योंकि एनजाइटी और डिप्रेशन से दूर हटने के लिए हम लोग उधर गए थे। मतलब मैं अपने स्टूडेंट्स को लेके गई थी, बट वहाँ ऑब्वियसली किसी ने ये सब नहीं सोचा था कि ऐसा हो जाएगा। तो हम लोगों के लिए ही नहीं बल्कि वहाँ के गांव वालों के लिए भी ऐसा था कि ये पहली बार किसी ने ऐसा इतना ज़्यादा देखा है। तीस पैंतीस सालों में उन्होंने भी ऐसा कुछ कभी देखा ही नहीं था। सबको लग रहा था कि हाँ एक दिन लैंडस्लाइड होगी एंड उसके बाद सब ठीक हो जाएगा, बट हमें नहीं पता था कि ऐसा कुछ हो गया नीचे, इतना ज़्यादा हो गया।
वृंदा, आप एक योगा टीचर हैं, आप अपने स्टूडेंट्स के साथ गई थी, तो क्या इसमें योग भी कुछ काम आया?
जी।
क्योंकि इस तरह की तस्वीरें देखकर दिल दहल जाता है, दिल की धड़कनें तेज़ हो जाती हैं। तो जब उस समय आपने ये मंजर देखा तो किस तरह से अपने आप को संतुलित रखना, संयम रख पाना ही बहुत मुश्किल का काम है, तो क्या इसमें योग आपका कुछ काम आया?
बिल्कुल, क्योंकि पॉजिटिव अगर हम बिहेवियर नहीं शो करते तो हम लोग शायद निकल ही नहीं पाते वहाँ से। तो जितनी भी, भी हम पॉजिटिव वाइब्स गेन कर सकते थे, मैनिफेस्ट कर सकते थे कि हम यहाँ से निकल जाएं कैसे भी करके। उस टाइम पे ऑब्वियसली मैं अपने स्टूडेंट्स को ये नहीं बोल सकती थी कि चलो छोड़ो ये सब, हम मेडिटेशन करते हैं, क्योंकि वो पॉसिबिलिटी नहीं थी। बट जितना भी हो पा रहा था हम लोग सब आपस में एक दूसरे को के साथ थोड़ा सा ऐसा बिहेव कर रहे थे कि ठीक है, everything will be okay, and एक दूसरे को हम पॉजिटिव ही अप्रोच के साथ बात भी कर रहे थे। हम कुछ नेगेटिव निकाल भी नहीं सकते थे उस टाइम मुंह से। एंड मैंने ट्राई किया लाइक मैं मेडिटेशन करूं एंड हेल्प भी हुई मुझे उस चीज़ से, थोड़ा सा हम लोग काम डाउन हो पाए। अगर हमारे पास वो भी नहीं होता तो मे बी हम लोग एनजाइटी में ही और पैनिक अटैक्स में ही बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाते, क्योंकि सारे ही दिन तीन चार पाँच छः दिन जो भी थे सबको एक एक करके पैनिक अटैक्स आ रहे थे। सबको बहुत ज़्यादा ऐसा लग रहा था कि पता नहीं कब बात कर पाएंगे, कब हमारा कोई कांटेक्ट हो पाएगा घर वालों से। तो येस, योगा ने बहुत हेल्प करा एंड इफ़ मैंने योगा नहीं करी होती तो शायद मैं उन लैंडस्लाइड्स में से उस तरीके से निकल कर भी नहीं आ पाती।
तो क्या सरकार की तरफ से किसी तरह की कोई मदद पहुंचाई जा रही थी?
तीन चार दिन तो कोई भी आ, मदद नहीं आई। हमारे ही प्रॉपर्टी में से जो प्रॉपर्टी ओनर था वो खुद नीचे गया था बारिश में और लैंडस्लाइड में राशन लेने के लिए, और वो वहाँ से 20 किलो लेकर खुद ऊपर आया उसी बारिश में, उसी कच्चे रास्ते में से। एंड तभी हम लोग खाना भी खा पाए थे, अदरवाइज हमारे पास खाना भी नहीं था, ख़त्म हो चुका था। लोकल हेल्प हम लोग जब रोपा से उतर रहे थे तब हम लोगों ने पुलिस वालों को देखा था, और ये चार पाँच दिन बाद हुआ था कि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट वाले ऊपर की तरफ आ रहे थे लोगों को रेस्क्यू करने के लिए। बट आगे जाके हमें सैन से ओट के बीच में हमें कुछ सी I S F के भी लोग दिखे थे, जो लोग सैटेलाइट के थ्रू कम्युनिकेट करवा रहे थे लोगों के घर पे, तो वहाँ जाकर हमें हेल्प मिली। बट जहाँ हम थे वहाँ पर नहीं आई थी हेल्प, तो हम लोग भी वेट कर रहे थे, बट नहीं होने की वजह से हम लोगों को नीचे ही आना पड़ा।
वृंदा, इसे अन्यथा मत लीजिएगा, लेकिन कहीं ना कहीं आपको नहीं लगता कि आपसे भी गलती हुई, क्योंकि मौसम विभाग ने अलर्ट जारी कर दिया था, तो कहीं ना कहीं आपने भी वो इन्फॉर्मेशन मिस की जिसके कारण आज आप इस मुश्किल में फंसी? क्योंकि हमारी भी उतनी ही जिम्मेदारी, जैसे हम सरकार को ब्लेम करते हैं या प्रकृति तो अपना जो कहर दिखा रही है वो तो एक अलग चीज़ है, उससे तो कोई रोक नहीं सकता, लेकिन हम इंसान अपनी सुरक्षा खुद कर सकते हैं। अगर ये अलर्ट जारी किया गया था तो कहीं ना कहीं चूक हुई, आपको इस वक्त वहाँ नहीं जाना चाहिए था।
जी, ये तो हुई है, बट एक्चुअली जो वहाँ का आ, हम लोगों ने जितना भी पता किया था सैंज वैली का, तो सैंज वैली में पहले भी ऐसा हुआ है कि लैंडस्लाइड्स हुई हैं, बारिश आई है, बट सबका ये था कि कभी भी अगर लैंडस्लाइड आती है तो वो एक दो दिन में प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाती है। और बारिश का जो मेजर मौसम है वो जुलाई के मिड से स्टार्ट होता है, तो हमारा जो रिट्रीट था वो छः तारीख से नौ तारीख था, तो हमें नहीं पता था कि तब तक में ही हो जाएगा सब कुछ। एंड हाँ, ये हमसे थोड़ी सी चूक हो गई कि हमें अगर अलर्ट मिला था तो हमें नहीं जाना चाहिए था।
चलिए, अब आप एक योगा टीचर हैं तो मैं चाहती हूँ कि लोगों को भी उसका फ़ायदा मिल सके। जिस तरह से आपने अपना संयम नहीं खोया, आप मेडिटेशन आपने किया और दिमाग भी संतुलित रखा और इतनी मुश्किल की घड़ी को भी आप आसानी से उसका सामना करके निकल आई। बहुत सारे लोग अभी भी वहाँ फंसे हैं और अगर वो आपको देख सकें या आपकी बातें सुन सकें या कोई आने वाले दिनों में भी किसी मुश्किल में फंसे, तो कौन सी ऐसी चीज़ है जो करनी चाहिए जिससे कि आप मुश्किलों का सामना आसानी से कर पाते हैं?
मेरे हिसाब से सबसे पहले तो आपको एक्सेप्ट कर लेना चाहिए कि आप इस सिचुएशन में आप फंस चुके हो, एंड जब तक आप एक्सेप्ट नहीं करोगे तो आप कोई भी एक्शन ही नहीं ले पाओगे। अगर आप उस इल्यूजन में रहोगे कि हाँ ठीक हो जाएगा, कल ही ठीक हो जाएगा, तो बार बार आपकी हर दिन होप भी टूटती रहेगी। पहली बात तो आपको थोड़ा एक्सेप्टेंस में आना चाहिए कि हाँ ऐसा हो रहा है। दूसरा, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा एंशियस हो जाते हैं ऐसी सिचुएशंस में और हमारा ब्रेथ कंट्रोल हम लूज़ कर देते हैं, तो जितना ज़्यादा आजकल के टाइम पे अगर प्राणायाम लोग करेंगे एंड पहले से ही अपनी बॉडी को फिजिकली फिट रखेंगे आसन के थ्रू, तो ऐसी किसी भी सिचुएशन में पहली तो आप बाहर निकल पाओगे because of your physical fitness, और दूसरा, अगर आप इतनी हाइट पर हो और आपका ऑलरेडी कंट्रोल है अपनी ब्रेथ पे तो ही आप अपना सर्वाइवल कर सकते हो। अदरवाइज़ अगर आपका ब्रेथ पे कंट्रोल नहीं है और आपको प्रॉब्लम है तो आप नहीं सर्वाइव कर सकते।
बहुत बहुत शुक्रिया आप यहाँ स्टूडियो में आई, आपने अपना एक्सपीरियंस साझा किया। Thank you so much.
Thank you so much.
Shreshth Bharat पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें shreshth bharat.